world test championship की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में भारत के सामने 444 रन का विशाल लक्ष्य रखा है। अब सभी फैंस ये सोच रहे हैं कि क्या टीम इंडिया इतने बड़े लक्ष्य को हासिल कर सकेगी या नहीं। टेस्ट cricket के 146 साल के इतिहास को देखें तो जरूर कोई टीम इतना बड़ा लक्ष्य हासिल नहीं कर सकी, लेकिन चौथी पारी में 600 रन जरूर बना है। फर्स्ट क्लास cricket की बात करें तो आठ बार कोई टीम 500 से अधिक रन बनाकर जीत हासिल कर चुकी है। दलीप ट्रॉफी के फाइनल में 2010 में yusuf pathan ने नाबाद 210 रन बनाकर वेस्ट जोन को रोमांचक जीत दिलाई थी। उन्होंने दोनों पारियों में शतक ठोका था। वहीं दिनेश कार्तिक ने भी दोनों पारियों में शतक लगाया था, लेकिन उनकी टीम को हार मिली। दलीप ट्रॉफी के फाइनल में साउथ जोन ने पहले खेलते हुए 400 रन बनाए। कप्तान दिनेश कार्तिक ने एक सौ तिरासी रन की बड़ी पारी खेली। जवाब में वेस्ट जोन ने पहली पारी में दो सौ इक्यावन रन बनाए। yusuf pathan ने पहली पारी में 108 रन बनाए। साउथ जोन ने दूसरी पारी में 9 विकेट पर तीन सौ छियासी रन बनाकर पारी घोषित कर दी। दिनेश कार्तिक ने एक बार फिर बेहतरीन शतक ठोका और 150 रन बनाए। इस तरह से वेस्ट जोन को 536 रन का बड़ा लक्ष्य मिला। लक्ष्य का पीछा करते हुए वेस्ट जोन ने अच्छी शुरुआत की। ओपनर बल्लेबाज चिराग पाठक ने 130 तो हर्षद ने 46 रन बनाए। नंबर तीन पर उतरे कप्तान वसीफ जाफर ने छियासठ रन बनाए। इसके बाद yusuf pathan ने ताबड़तोड़ पारी खेलकर टीम की जीत पक्की कर दी। उन्होंने तेज गेंदबाज श्रीनाथ अरविंद की गेंद पर छक्का जड़कर टीम को यादगार जीत दिलाई। पारी में उन्होंने 190 गेंद का सामना किया। 111 के स्ट्राइक रेट से 210 रन बनाए। 19 चौका और 10 छक्का लगाया, यानी 136 रन तो उन्होंने सिर्फ बाउंड्री से बनाए थे। ये फर्स्ट क्लास cricket का सबसे बड़ा सफल रन चेज भी है। मिली yusuf pathan के छोटे भाई और तेज गेंदबाज irfan pathan ने भी दूसरी पारी में महत्वपूर्ण बयालीस रन बनाए। पहली पारी में भी इरफान ने 21 रन बनाए थे। इरफान ने मैच में छह विकेट झटके। पहली पारी में उन्होंने पांच विकेट झटके थे। वेस्ट जोन की ओर से ravindra jadeja भी खेल रहे थे। वे दूसरी पारी में सिर्फ एक ही रन बना सके।